नमस्कार। छोटा बिजनेस है, उसे बड़ा कैसे करना? आप भी कोई छोटा बिजनेस करते हो तो आपको लगता है मेरे भी बड़ा बिजनेस हुआ, मेरे भी करोड़ों का टर्नओवर हो, मेरे भी करोड़ों का प्रॉफिट हो। छोटा बिजनेस चाहे आपका कोई किराना शॉप हो, चाहे आपका कोई छोटा प्रोडक्ट हो, या कोई आपका कोचिंग क्लासेस हो, या कोई आपका कोई भी ग्रोसरी आइटम हो, कुछ भी हो जिसको आप मैन्युफैक्चर करते हैं, या फिर आप कुछ भी करते हो, आप चाहते हो कि यार मेरा बिजनेस भी ऊपर बढ़े, मेरे बिजनेस में ग्रोथ हो और ग्रोथ ऐसी हो कि लोग देखने लगे। तो अगर आप भी अपने छोटे बिजनेस को बड़ा करना चाहते हैं तो ये पांच गोल्डन रूल्स आपके बहुत काम आएंगे। नंबर वन, लोगों से प्रॉपर डील करना। आप कोई सा भी बिजनेस कर रहे हो, बिजनेस का सक्सेस होने का सबसे बढ़िया तरीका, चाहे आप छोटे से छोटा बिजनेस करो या बड़े से बड़ा बिजनेस करो, हर बिजनेस का फर्स्ट स्टेप बढ़ाने का एक ही होता है और सभी बड़े बड़े लोगों ने किया है। लोगों से प्रॉपर डील करना आपका प्रोडक्ट है, आप लोगों से कैसे डील कर रहे हो, आपकी कम्युनिकेशन कैसी है, आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, आपके प्रोडक्ट में ऐसा क्या है जो लोग आपके प्रोडक्ट को अपनाएंगे। तो सबसे पहले ध्यान रखना, अगर आपको अपने बिजनेस को ग्रो करना है तो लोगों से प्रॉपर डील करना आपको सीखना होगा। अपनी बॉडी लैंग्वेज अच्छी बनानी होगी, आपको अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसी बनानी होगी कि आप किसी से अपने बिजनेस की डील करने जाए ना तो सामने वाला आपको इग्नोर ना कर पाए, आपकी डील को एक्सेप्ट कर ले। ऐसी आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। बात करने का तरीका ऐसा होना चाहिए सामने वाले व्यक्ति से, और आपकी बॉडी लैंग्वेज ऐसी होनी चाहिए। आप सामने वाले से मिलो तो एक एनर्जेटिक से मिलो और अपने बिजनेस के बारे में ऐसी बात करो सामने वाला के वाकई में वो उत्साह एनर्जी से भर जाए सामने वाला। अगर आप ऐसे प्रॉपर डील करोगे ना तो हर कोई आपके बिजनेस में फंडिंग करेगा, हर कोई आपके साथ में लगेगा, हर कोई आपके साथ में बिजनेस से जुड़ने की कोशिश करेगा। तो सबसे पहले ध्यान रखना, फर्स्ट स्टेप बिजनेस को ऊपर बढ़ाने का, लोगों से प्रॉपर डील करना, लोगों से बराबर बिहेवियर रखना, गुड बिहेवियर रखना, लोगों से गुड कम्युनिकेशन स्किल रखना और लोगों को ऐसा उत्साह जगाना अपने प्रोडक्ट के बारे में कि लोग आपके दीवाने हो जाए।
सेकंड, लोगों की लाइफ बेहतर बनाने का उत्साह। आपको कुछ न कुछ ऐसा करना होगा अपने प्रोडक्ट के बारे में कि यार मेरा प्रोडक्ट ऐसा हो कि सामने वाले व्यक्ति को उत्साह से भर दे, सामने वाले व्यक्ति की जिंदगी आराम कर दे। मतलब जो इसकी उसकी जिंदगी में भाग दौड़ है या मेरा प्रोडक्ट वो देखकर एक गुड फील करे, अपने प्रोडक्ट में ऐसी एनर्जी पैदा करे। लोग आपके प्रोडक्ट के प्रति लालची हो कि नहीं यार मुझे प्रोडक्ट लेना है तो उसी का लेना है। बिल गेट्स कहते हैं कि अगर आपके ग्राहक, आपके कस्टमर आपके प्रोडक्ट से संतुष्ट है ना, तो आप अपने ग्राहक से सबसे बड़ा सबक सीख सकते हो। आपके प्रोडक्ट से आपके ग्राहक संतुष्ट होने चाहिए। आपको प्रोडक्ट ग्राहक को दे रहे हो और ग्राहक उसमें कमी लगती थोड़ी सी भी, कोई भी, और ग्राहक आपके प्रोडक्ट प्रोडक्ट से सेटिस्फाई नहीं है, तो आपका प्रोडक्ट ग्राहक में उत्साह कैसे भरेगा? कैसे लोगों में उत्साह आएगा आपका प्रोडक्ट खरीदने में? प्रोडक्ट हो तो ऐसा हो कि सामने वाला जाकर शॉप पर मांगे कि मुझे उस कंपनी का प्रोडक्ट चाहिए, तो आपका प्रोडक्ट चलेगा नहीं, दौड़ेगा सीधा। तो प्रोडक्ट ऐसा होना चाहिए कि लोगों में उत्साह भरे। थर्ड, लॉजिकल सोच और क्रिएटिव थिंकिंग। आपको अपने बिजनेस में, छोटे बिजनेस में हर चीज में एक लॉजिक रखना होगा और आपको क्रिएटिव थिंकिंग रखनी होगी। मार्केट में दस तरह के साबुन आ रहे हैं, मान लो आपके पास साबुन का प्रोडक्ट है, मार्केट में दस तरह के साबुन आ रहे हैं, आप भी उस फील्ड में उतर रहे हैं, तो आपको कुछ क्रिएटिव सोच रखनी होगी, आपको कुछ डिफरेंट रखना होगा, तभी आपका साबुन चल पाएगा। पहले ही मार्केट में बड़े-बड़े दिग्गज साबुन के फील्ड में उतरे हुए हैं, और जब आप उतरोगे, आप एक इनिशिएटिव करोगे, आप एक न्यू कमर होंगे मार्केट के लिए, तो आपके प्रोडक्ट में ऐसा क्या नया होगा जो कस्टमर खरीदेगा? कुछ न कुछ तो अपने प्रोडक्ट में क्रिएटिव करना होगा। या तो आपको प्राइस कम रखनी होगी, या अपने प्रोडक्ट को दूसरों से बेहतर बनाना होगा, या कोई स्कीम रखनी होगी। कुछ न कुछ तो जब मार्केट में आपको पेनिट्रेशन करना होगा ना, कुछ न कुछ तो नया करना होगा। जैसे जियो मार्केट में उतरा, पहले से बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनियां थी, लेकिन जियो ने क्या किया, स्टार्टिंग में सब कुछ फ्री दिया। तो यही तो जियो, जियो की क्रिएटिव थिंकिंग थी और मार्केट में उतरा और आज भारत की नंबर वन टेलीकम्युनिकेशन कंपनी बन गई जियो। तो शुरुआत में आपको क्रिएटिव सोच रखनी होगी, लॉजिक सोच रखनी होगी, तभी आप अपने छोटे बिजनेस को बड़ा कर पाओगे। फोर्थ, योजनाओं को सही तरह से लागू करना। आपका प्रोडक्ट अच्छा है, आपकी फाइनेंशियल स्थिति अच्छी है, सब कुछ अच्छी है, आप कोई प्लान लागू कर रहे हो मार्केट में, तो उस प्लान को सही तरीके से इंप्लीमेंट करना मार्केट।
कभी-कभी क्या होता है कि कंपनी के पास में सब कुछ अच्छा होता है, प्रोडक्ट अच्छा होता है, टीम अच्छी होती है, फाइनेंशियल स्थिति अच्छी होती है, लेकिन वो अपना बनाए गए प्लान को सही तरीके से मार्केट में नहीं उतार पाते। नोटबंदी मोदी सरकार की सबसे बेस्ट पॉलिसी और बहुत बढ़िया पॉलिसी थी, लेकिन फेल क्यों हुई? क्योंकि मार्केट में सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं हुई। लोगों ने अपना ब्लैक पैसा व्हाइट में कर दिया। क्यों? क्योंकि उसको सही तरीके से गवर्नमेंट लागू नहीं कर पाई। तो आप कोई भी प्लान बनाए, कुछ भी करें, उसको लागू सही तरीके से करें। अगर प्लान बना लोगे और लागू सही तरीके से नहीं कर पाओगे तो आपका प्रोडक्ट मार्केट में नहीं चलेगा। फिफ्थ, फाइनेंशियल मैनेजमेंट। बिजनेस चाहे छोटा हो या बड़ा हो, चाहे घर परिवार की बात हो या चाहे ऑफिस की बात हो या चाहे आपकी पर्सनल लाइफ की बात हो, हर इंसान को फाइनेंशियली मैनेजमेंट तो करना होगा। चाहे आप बिजनेस नहीं करते हो, चाहे आप नौकरी करते हो, चाहे अपना घर खर्च चला रहे हो, उसमें भी आपको फाइनेंशियल मैनेजमेंट सही तरीके से करना होगा। अगर आप अपने बिजनेस में फाइनेंशियल मैनेजमेंट सही तरीके से नहीं करोगे तो आपका छोटा बिजनेस बड़ा कैसे होगा? आपको हर तरीके से एक एक चीज देखनी होगी, कहाँ पैसा एक्स्ट्रा खर्च हो रहा, हो, हो रहा है उसको बचाना होगा। आज आपको कॉस्ट मैनेजमेंट को निकालना होगा। आपको जहां पे भी एक्स्ट्रा अपने बिजनेस में पैसा वेस्ट हो रहा है वहां उसको रोकना होगा। आपको सही तरीके से फाइनेंशियल मैनेजमेंट करना होगा, ता-, तभी आपका बिजनेस छोटे से बड़ा हो पाएगा। तो ये पांच तरह के गोल्डन रूल्स बिजनेस को छोटे से बड़ा करने का, ये आप देख लेना, हो सकता है कि यह आपके लिए बहुत काम आए। तो ये फाइव गोल्डन रूल्स अपने छोटे बिजनेस को बड़े करने के लिए आप जरूर याद रखना।